हलो नमिश्कार, वल्कम टो इनकल के इट लर्निंग, आज हम बात करने वाले हैं फिश बोल स्ट्राटेजी के बारे में important है क्योंकि इस से related net में या बाकी जो है जगह पे जहां पर भी teaching strategy की बात होती है वहाँ पर question आ सकता है, तो एक तरीके से ये cooperative learning की strategy मानी जाती है जिसके अंदर सभी बच्चे included रहेंगे और एक shared goal की तरफ आगे बढ़ेंगे plus उनको individually भी और team में भी assist किया जाएगा ठीक है so cooperative learning की strategy है, ये बात याद रखेगा ये भी पुछा जा सकता है कि cooperative learning की या collaborative की तो usually इसको cooperative learning की strategy माना जाता है उसकी साथ-साथ इसको use क्यों किया जाता है इसको medium से लेके large level तक के group discussions arrange करने के लिए organize करने के लिए इसको use किया जाता है ठीक है जी, यानि कि आपको जो है class में अगर group discussion जो है include करना है या group discussion करवाना है किसी topic के उपर इसके steps क्या हो जाएगे, एचा एक नाम देखी, fish bowl ठीक है, नाम से ही पता चल रहा है आपने देखा होगा ना, मैं bowl तो पता नहीं अच्छा बनेगा या नहीं पर बात आपको समझ आ जाएगी, इसकी guarantee है तो इस तरीके का fish bowl जो है वो आपको देखने को मिलता है अब इस fish bowl को आप ऐसे थोड़ा है चप्टा कर दीजे ताकि आपको बेटर तरीके से समझ आए अगर समझ आएगा तो ये नीचे चला गया बाकी side में लोग बच गए सो बीच में जो है एक group discussion यानि inner circle इसको हम बोलेंगे जो की बैठके discussion करेंगे और बाहर जो ये बच गया आप न ये वाला area सो बाहर जो है circle में ही बैठके लोग क्या करेंगे सुनेंगे उसको लोग भी ने usually student लगा लीजी आप तो कुछ एक group एक group of student तो जो है इस inner circle में बैठे है सो ये word याद रखिए क्योंकि इसी तरीकी का कुछ जो है वो आपको किस में देखने को मिलता है यहाँ पर group discussion भी included रहता है जिगसो में देखने को मिलता है ठीक है जिगसो strategy यहाँ पर expert group और home group bird यूज होता है यहाँ पर inner circle और outer circle यूज होता है जो inner circle में बच्चे बैठे हैं वो discussion में included हैं यानि कि वो discussion में involved हैं वो बातचीत कर रही हैं किसी particular topic पर जो outer circle में बच्चे हैं वो सुन रही हैं बहुत दिहान से आप यह जो side वाले बच्चे हैं इन सब को ठीक है यह चीज आपको clear तरीके से समझ आनी चाहिए कि inner और outer circle में फर्क क्या है अब इसमें कुछ steps अगर आप सोचें तो आप एक classroom imagine कर लीजिए उस classroom में आप अपने आपको एक teacher की तरह imagine कीजिए और इस चीज को रटिये मत समझने की कोशिश केजिए ठीक है तो सबसे पहली चीज क्या हो जाएगी कि आपको एक topic select करना है so being a teacher अब आप सिर्फ facilitator का काम करेंगे वो भी शुरुआत में कि being a teacher आपके पास एक topic है हो सकी तो आप बच्चों को भी a topic inform कर दीजी ताकि वो prepare करके आई ठीक है अब इस topic के बाद आपको क्या करना है चार से पाँच बच्चों का एक fish bowl बनाना है ठीक है यह चार से पाँच बच्चे जो है यह inner circle में रहेंगे जो कि यहाँ पे बैठेंगे मालो यह 5 बच्चे हैं यह यहाँ बैठें है बैन हम क्या करेंगे जो बाहर वाले बच्चे हैं जो आदर जो है क्या outer circle में अपने बैठें हैं इन लोगों को हम instruct करेंगे कि वही आपको जो है इनकी बातों को ध्यान से सुनना है और उस सुनने के बाद आपको important points को जो है वो note down करना है अब इन लोगों को हम यह भी inform कर सकते हैं कि बीच में जैसे ही discussion चल रहा होगा हो सकता है कि इन में से किसी बच्चे को यहाँ switch कर दिया जाए यानि outer circle से inner circle में switch कर दिया जाए यह बाद ध्यान रखिए कि जब तक inner circle में है तब तक ही आप discussion में शामिल है बाहर वाले मतलब अगर यह बच्चा यहाँ बाहर आ गया है replace होके so obviously पहले तो इसको inform कर दीजे कि आपको जो है rotate किया जा रहा है rotation wise आपको जो है change किया जाएगा because जो outer circle में है न हमें धीरे धीरे करके उन सब को मोका देना है कि वो inner circle में आएं और उस discussion में शामिल हूँ ठीक है so हर एक बच्चे को वो inner circle और outer circle का experience रहेगा और उनको हम better तरीके से instruct करेंगे बाहर वाला जो outer circle है कि वही आपको बहुत मतलब चुप रहना है आपको you should be quiet और उसके साथ साथ आपको observe करना है observe करने के बाद आपको points not down करने है starting में आप क्या करेंगे facilitator का काम करेंगे facilitator तो teacher जो है वो starting में facilitator का काम करेगा और facilitator क्या करेगा इस group discussion को facilitate करेगा यानि जहां पर भी उनको थोड़ी energy down लगी वो एक question जो है वो बीच में फेग देंगे और एक deeper understanding के लिए वो question जो है वो बहुत ज़रूरी होगा कि उससे और better तरीके से discussion हो रहा हूँ उस point के उपर so starting में आप facilitator का का काम करेंगे कि जब तक आप outer circle में हैं आप चुप हैं सिर्फ observe कर रहे हैं जब ये सारा discussion चीजें हो गई हमने जब सारा का सारा rotation कर दिया हमने inner circle outer circle में सब बच्चों को बैठने का मोका दे दिया सब बच्चे discussion में भी included हैं जब हम इसका rotation कर रहे हैं उस time पे हम इनको inform भी कर रही है so overall हमें नजर आ रहा है कि discussion कहीं न कहीं wrap up हो रहा है अब जब ये सारी की सारी चीजें हो गई है सब का number आ गया है एक एक करके उसके बाद आप क्या करेंगे एक small group में class को divide करेंगे उन small groups में divide करने का reason क्या है कि अब आप उनसे debrief करने को कहेंगे यानि उन्होंने क्या सीखा यहां से वो अब आपको debrief करेंगे कि आपके सामने बताएंगे कि उन्होंने क्या सीखा है ये ये group discussion से या ये जो अपना fish bowl strategy आपने अपनाई है ये अच्छा ओके ये जो inner circle है ना इसको fish bowl भी बोला जाता है अगर आपको बोला जाए ना कि दो circle है inner circle outer circle so inner circle को fish bowl और outer circle को आप observer बोलते हैं ठीक है so अब आप क्या करेंगे जब ये debrief कर रही हैं आपको आपने एक final question के सामने रखा है final question में आप इनको बोल रहे हैं कि अब आप सोचिए इसके बारे में आपस में pairing में भी discussion आप कर सकती है और last में उसको लिखिए उस question को write up कीजिए ठीक है जी then ये write up के बाद जो है आपका complete discussion और आपका ये जो fish bowl है ये complete हो जाएगा majorly question यहाँ inner circle outer circle inner circle को fish bowl होते है outer circle में observers बैटे होते हैं जो चुपचाप रहेंगे वही चीजें repeatedly आपको समझ आएगे बट आप अगर एक classroom imagine करेंगे न तो आपको ये सारे steps automatically दिखने लग जाएगे last में आप एक और चीज कर सकते हैं एक तो है आप इन बच्चों से जो question पूछेंगे न एक रहेंगे fish bowl questions और एक रहेंगे observer question जब बच्चा fish bowl में था आप उससे इस तरीके का question पूछ सकते हैं कि जब वो fish bowl में था जब सब उसको सुन रहे थे तो उसको कैसा feel हो रहा था अगर उसको वापस से chance दिया जाए सो क्या चीज ऐसी रहे गई जो वो modify करना चाहेगा या कौन सा point ऐसा रहे जो वो बोलना चाहेगा अगर उसकी mother tongue में ये सारी चीजें होती तो वो कितने better तरीके से अपनी बात रख पाता वो सारी चीजें आप पूछ सकते हैं observer से आप पूछ सकते हैं कि उसने क्या सीखा क्योंकि observer ना एक तरीके से आपको effectively observer जो बाहर बैठ के सुन रहा है न वो बहुत एक तो listening skill dwell for you definitely skills तो dwell for you discussion में speaking skills जो है वो dwell for you और discussion में आप सोच भी रहे हैं तरीके से critical thinking skills भी आपके डूप हो रही है तो वो सारी चीजें तो अव्विस सी बात है कि आपके teaching strategy है तो कुछ ना कुछ चीजें और कुछ ना कुछ skills तो dwell होंगी ही बट फिश बॉल question और observer question आप याद रख सकते हैं पूछ सकते हैं कि उनको बाहर बैठके या दूसरों को सुनके कैसा लगा ठीक उनको क्या समझ आया इन सारी चीजों से ओके सो यह आपका पूरी की पूरी फिश बॉल की strategy रहेगी मैं उमीद कर रही हूं आपको समझ आई होगी inner circle outer circle facilitator जो है teacher एक facilitator की तरह student को आप facilitator बना सकते हैं आपको rotation जारी रखना है यानि outer circle वाले बच्चे inner circle में आने चाहिए rotation होने से पहले आप एक बार उनको inform कर दीजे ताकि वो mentally prepared रहें कि उनको inner circle में जाना है और अपनी बात रखनी है अब यहां से आपकी बहुत सारी स्किल्स भी ड्वल्फ हो जाएंगी ठीक है जी सो जिग्सो से इसको confuse मत कीजिए next lecture में हम जिग्सो के बारे में बात करेंगी जिग्सो strategy वो भी एक तरीके से cooperative learning की ही strategy है उसमें में इतना time लेके ओके ताकि सब लोग आपको सुने सो वो चीज आपको पता होनी चाहिए कि ऐसा नहीं है कि बारी-बारी से आप इनको बोलने का मोका दे रहे हैं नहीं वो discussion चल रहा है आप अपनी वाद जो रखना चाहते हैं वो आपने रखनी है और वो जो मोका है वो आपको खुद से लेना वड़ेगा क्योंकि फैसिलिटेटर जो है जो टीचर है यहाँ पर वो सिर्फ इतना सा कर रहा है कि बीच बीच में जहां कुछ उसको थोड़ा लगे तो वो एक और question जो है वो आपके सामने रख दे वो question जब रखा तो अब उसके ऊपर discussion चल रहा है तो 15 से 20 minute का discussion usually यह माना जाता है fishbowl में क्योंकि इतना और वो भी age के basis पर depend करेगा कि अगर age जादा है तो आप बड़ा discussion भी कर सकते हैं वो चीज़ें यहाँ पर depend करेंगी so I think मैंने fishbowl strategy से related सब कुछ आपको बता दिया है फिर भी कुछ समझ नहीं आया हो तो comment करके जरूर बताइएगा again jigsaw से इसको confuse मत कीजिएगा वहाँ पे भी capability के basis पे आप grouping कर सकते हैं यहाँ पे आप capabilities को बहतर तरीके से use कर सकते हैं being a teacher और जो है वहाँ पे expert group home group रहेगा य इनर और आउटर सर्कल रहेगा बिकिस नहीं ने देखा कि जब क्लास में यह question आया आपकी पेपर वन की लाज जब प्रैक्टिस कर रहे थे तो इसमें था बच्छों को कि वो confused हो गे थे की वही उन्होंने expert group जहां पे भी group की बात आई उन्होंने jigsaw को जो है वो टिक कर दि जैसे जिसमें हम फिश रखते हैं उसका जो बोल होता है उसके अंदर के एक इनर लाइनिंग रहेगी और एक आउटर लाइनिंग रहेगी तो इनर सर्कल एंड आउटर सर्कल सो दिसो जोल अलवाट टोड़े थेंक्यू समझ नहीं आया हो तो डेफिनिटली कमेंट करके and be consistent in your efforts